सो हेलो माय फ्रेंड, मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूँ क्लास टेंथ त्रैमासिक पेपर सब्जेक्ट मैथ्स। तो यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ गणित में आने वाले सभी क्वेश्चनों के बारे में, और आपको ये जो पेपर है ये हंड्रेड परसेंट पूरा श्योर है कि आप लोगों को यही क्वेश्चन आने वाला है। तो देखिए, अगर अभी तक आप लोगों ने यार चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि अगर मुझे और भी कोई अच्छा सा पेपर मिलता है जिसकी हंड्रेड हंड्रेड से भी ज़्यादा अगर गारंटी है तो मैं आप लोगों को वाला भी अपलोड कर दूंगा। जितने भी मुझे क्वेश्चन पेपर मिलते हैं गारंटेड वाले मैं आप लोगों के लिए अपलोड कर दूंगा, ठीक है। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करो और जितने भी आपके आगे के एग्जाम है वो आपके सारे के सारे एग्जाम के क्वेश्चन पेपर आप लोगों को देने वाला हूँ। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो बना वीडियो के लास्ट तक रहो और मैं आप लोगों के यहाँ पर सारे क्वेश्चन देने वाला हूँ, फटाफट से स्क्रीनशॉट भी ले लीजिएगा। इसके बाद मैं जो अपलोड करूँगा इसके बाद वाला वीडियो, उसमें आपको इसको मैं सॉल्यूशन भी दे दूंगा। तो देखिए, जो आपका पहला क्वेश्चन आएगा, यहाँ पे आपको पूरा ये चार्ट रहेगा, अस्सी नंबर का आपका क्वेश्चन पेपर रहेगा और ढाई घंटे का आपका पेपर है, ठीक है। पहला निर्देश रहेंगे आपके सामने, सभी प्रश्नों को हल करना अनिवार्य है। दूसरा रहेगा प्रश्न क्रमांक एक से पाँच तक वस्तुनिष्ठ आएंगे, उसके बाद छः से लेकर के आपके दस तक जो रहेंगे दो अंक के रहेंगे, और आपके जो प्रश्न क्रमांक ग्यारह से पंद्रह तक हैं वो आपके तीन नंबर के रहेंगे, और प्रश्न क्रमांक सोलह से बीस तक के जो रहेंगे वो चार अंक के रहेंगे, और प्रश्न क्रमांक इक्कीस से जो बाईस तक के वो आपके पाँच नंबर के रहेंगे। तो देखो, पहला आपका आ रहा है सही विकल्प चुनकर लिखिए। पहला है तीन के प्रथम पाँच गुण गुणजों का योग लिखिए, ठीक है, ये आपका है। दूसरा है शून्य माइनस टू और माइनस फाइव के बहुपदों की संख्या है, ठीक है, इसमें आपको बताना है। थर्ड है त्रिभुज A B C D E F में ये आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है, ठीक है। नेक्स्ट आता है समीकरण एक्स स्क्वायर प्लस वन इस पूरे का होल स्क्वायर माइनस के x square equal to zero, तो ये आपको बताना है कि ये क्या है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है यदि रेखिक समीकरणों को कोई संगत युग्म है तो आलेख की रेखाएं होंगी, कैसी होंगी ये बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। अंडर रूट टू क्या है आपको ये बताना है, परिमेय अपरिमेय वो बताना है, ठीक है। इसके बाद में आता है आपके पास में किन्हीं दो संख्याओं के लिए एलसीएम इंटू एचसीएफ बराबर क्या होता है, तो संख्या होता है, या तो आपको पता ही होगा, ठीक है। सभी वर्ग क्या होते हैं तो समरूप होते हैं, ये भी आपको पता होगा, खालिस्तान है, ठीक है। एक द्वितीय समीकरण में बहुपद के एक से अधिक क्या हो सकते हैं, शून्य हो सकते हैं, तो आपको बताना है यस और नो में, ठीक है। इसके बाद आता है प्रमेय का एक सिद्ध किया हुआ खालिस्तान होता है, ठीक है, क्या होता है, रोल जो होता है ये आपको बताना है, ठीक है। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर थर्ड आता है, सही जोड़ी बनाइए। यूक्लिड विभाजन का क्या आएगा, एल्गोरिथम आएगा, ठीक है। मूल बिंदु क्या होगा तो जीरो जीरो आ जाएगा, अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू क्या आ जाएगी, माइनस बी अपॉन ए आ जाएगा, एक्स की पावर थ्री क्या आ जाएगा, त्रिघात बहुपद हो जाएगा, C equal to D Q plus R क्या हो जाएगा, zero greater than is equal to R and greater than D, ये हो जाएगा, ठीक है। चलो इसके बाद में बात करते हैं निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर एक शब्द में दीजिए। रेखिक समीकरण युग्म का सबसे व्यापक रूप लिखिए, तो ये आपको लिखना है, ठीक है। X plus y equal to zero दो आकृति जिसके आकार समान हो परंतु आवश्यक रूप में रूप से आमाप समान ना हो, क्या कहलाती है ये आपको बताना है, ठीक है। इसके बाद आता है यदि द्विघात समीकरण x square plus b x plus c के शून्य अल्फा और बीटा हो तो शून्यकों का योग व गुणनफल बताना है आप लोगों को। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है पाइथागोरस प्रमेय का कथन लिखिए, क्या होता है, ठीक है। समरूप आकृतियों के दो विभिन्न भिन्न भिन्न आपको क्या देना है, एग्जाम्पल देना है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है जांच कीजिए कि two x minus one x minus three is equal to x plus five x minus one द्विघात समीकरण है, ये आपको बताना है। दो नंबर का क्वेश्चन है। नेक्स्ट आता है आप लोगों के पास में इसी का अथवा था आधारभूत आनुपातिकता प्रमेय का कथन लिखिए, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सातवां समरूप त्रिभुज के गुण लिखिए। उसके बाद में इसी का अथवा देता है किसी समांतर श्रेणी के प्रथम एन पदों के लिए योगफल का सूत्र लिखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आठवां देखेंगे, एक सौ चालीस के अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में व्यक्त कीजिए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है पाँच सौ दस और बानबे का एलसीएम ज्ञात कीजिए, तो ये आपको क्वेश्चन देखना है।
नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन में आपका अथवा है रैखिक बहुपद, द्विघात बहुपद, शून्य बहुपद, अचर बहुपद, इनकी आपको डेफिनेशन लिखना है और एक एक एग्जांपल भी देना है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। यदि डी पी यानी कि आपका के चार प्रथम पद दिए हैं, जबकि प्रथम पद A is equal to ten, सर्वांतर D is equal to ten है। अगर मैं आप लोगों को बोल बोल के बताऊंगा वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, तो आप लोग फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और जो ये क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है मेरे दोस्तों, ठीक है, ये मैं आप लोगों को बता दूँ, जो क्वेश्चन नंबर बारहवां है ना, ये आप लोगों के बोर्ड एग्जाम के लिए very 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 important question है, ठीक है। इसको नोट डाउन कर लेना, ninety nine nine point nine chance रहते हैं बोर्ड में आने के, ठीक है। चलो नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग इलेवन नंबर के क्वेश्चन के। द्विघात समीकरण आप लोगों के पास में ये दिया है, इसको आप लोगों को सत्यता की जांच करना है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखेंगे, यही था मैंने आप लोगों को बताया था अभी, ठीक है। ये देखो ये, उसके बाद में क्वेश्चन नंबर तेरहवा आ रहा है, शून्य ज्ञात कीजिए, तो आपको यहाँ पे शून्य ज्ञात करना है इन दोनों के, ठीक है। इसके अंदर क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आता है, आप लोगों को रैखिक बहुपद दिया है, अद्वितीय हल है कि नहीं बताना है आप लोगों को, ठीक है। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखेंगे, रैखिक बहुपद के अद्वितीय हल और कोई हल नहीं है अथवा अनेक हल है, ये बताना आपको। क्वेश्चन नंबर पांचवा देख, पंद्रहवा देखेंगे आप लोग, गुणनखंड विधि से दिए गए समीकरण के मूल ज्ञात करना है आप लोगों को। क्वेश्चन नंबर सोलह, यूक्लिड विभाजन प्रयोगिका का प्रयोग करते हुए आपको धनात्मक पूर्णांक का वर्ग किसी पूर्णांक के लिए बताना है, थ्री एम या थ्री एम प्लस वन के रूप में, ठीक है। ये आपको यूनिट नंबर वन ही मिल जाएगा, ठीक है, इसका आंसर। तो ये आप लोगों का क्वेश्चन पेपर था। ओ यार सॉरी फॉर that, इसके आगे का मैं अभी नहीं ला पाया, वो स्लाइड ऐड करना भूल गया हूँ मैं, तो आप लोगों को जस्ट मैं इसके बाद वाले वीडियो में दे दूंगा, ठीक है। चलो तो इतने क्वेश्चन जब तक आप बना लीजिए। Thanks for watching this video, और सब्सक्राइब नहीं किया यार तो सब्सक्राइब करो चैनल अभी, ठीक है, जल्दी से, कम ऑन।